हिलो फेंड्स आज मैं HTC जहासी के अंतरगत कंड़क्ट रभाए गए सिनियर इंस्टक्टर पोस्ट के पेपर्स के सलूसन देखेंगे इसलिए वीडियो के लाज तक बने रहें एबम वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एबम चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले देखेंगे कि यह पेपर नौर्थ सेंटर रिल्बे के अंतरगत जो सुपर्वाइजर स्ट्रेरिनिंग सेंटर जहां सी है वहाँ पर यह पेपर सिनियर इंस्टक्टर सीन डबलो के अंतरगत पेपर कंड़क्ट हुआ था गर बात करें एक्जाम डेट की तो अभी हाली में 22 सितंबर 2023 को यह पेपर कंड़क्ट हुआ था जिसमें केंडियो को दो घंटे का समय दिया गया था और इसमें number of questions की गर बात करें तो टोटल 110 प्रस्ण इसमें पूछे गये थे इसमें केंडियोट को केबल और केबल 100 प्रस्ण का जवाब देना था जिसके लिए केंडियोट को दो घंटे का समय दिया गया था और इसमें बात करें and negative marking का तो one third negative marking का भी प्रभधान इस paper के अंतरगत किये गये थे आगे चलिए देखते हैं कि इस paper के अंतरगत कौन कोन से प्रस्ण पुछे गये थे सबसे पहले प्रस्ण की अगर बात करें तो यहाँ पर पहले प्रस्ण पुछे गये थे what is the length of our body of LHB coaches यानि LHB coaches का length of our body यानि body one end to other end जो होता है LHB coach की body का length वो कितने mm को होता है वो यहाँ पर पूछे गए है तो यहाँ पर बात करें हम LHB coaches का तो head stock to head stock अगर बात करें length का यहाँ 23,540 mm का होते है वो ही अगर बात करें दोनों तरफ LHB coaches में H type CVC coupler लगे होते हैं तो यहाँ पर बात करें अगर length अबर coupler अगर पूछा जाता कि length अबर coupler कितने mm के होते हैं तो यह हो जाता 24,000 mm यहाँ पर बात करें प्रस्ण के नुसार तो length अबर body पूछा गया था तो 23,540 mm option नंबर की बात करें तो option नंबर C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है what are the condoming limits of LHV wheel diameter यानि LHV चको के जो condoming limits होता है वो कितने mm पर condom करते हो यहाँ पर पूछे गया है तो LHV चको का जो new dimension होता है वो 915 mm होता है और condom हम 845 mm पर करते हैं तो यहाँ पर हमारा option number C यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है what are the higher speed potential of LHV coaches यानि LHV coaches का जो higher speed potential होता है वो कितने तक हम यूज में ले जगते हैं तो इसका जो अगर बात करें तो जो testing की गई थी वो 160 kmph पर लेकिन बरतमान में वो 130-135 के range में चलते हैं जिसको हम upgrade करके 200 kmph तक हम कर सकते हैं तेहाँ पर हमारा option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा 160 kmph upgradable to 200 kmph नेश्ट परस्ण यहाँ पर है What is the new wheel diameter of LHV wheel यानि LHV wheel का नए चकों का व्यास कितने इम्यम का होता है तो या 915 इम्यम का होता है यहाँ पर option number B सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ पर परस्ण है How many make CTBU are used in LHV coaches यानि LHV coaches के अंत्रगा जो cartridge, taper, bearing unit जो उज़ किये जाते है वो कौन से make के कितने make का होता है तो टोटल दो make की में होते है तो यहाँ पर हमारा option number B यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट परस्ण हाँ पर है How many shock absorbers are used in LHV coaches यानि LHV coaches में कितने संख्या में shock absorber यूज किये जाते है वो यहाँ पर पूछे गया है तो LHV coaches में अगर बात करे shock absorber की तो हम हमारा primary परत्यक टोली में हमारा 4 चपको पर प्राइमरी vertical damper लगे होते है जिसकी संख्या हमारा 4 होता है वो इस सेकेंडरी vertical damper की इगर बात करे जो यह इर स्प्रिंग के पास लगा होता है इसकी संख्या पर बोगी 2 की संख्या में होते है लेटर बेमर हमारा पर बोगी 1 की संख्या में होता है वोई यो डेमर जो हमारा बोगी और बड़ी को connection करने का काम करता है उसकी संख्या परबोगी 2 की संख्या में होते हैं सारे को जब एड करेंगे तो टोटल आपकार 9 की संख्या में परबोगी 100 के उजर्वर्स निकल कर आएगा लेकिन यहाँ पर कोचेज के केस में पूछा गया है चुकि 2 ट्रोली का परबोगी परते कोच के उंतरगत किया जाता है तो इस परकार हमारा 18 की संख्या में नमबर आफ सौक अबजर्वर्स उज़ किये जाएंगे परते कोच के उंतरगत यहाँ पर हमारा जो सही उत्तर होगा ओप्शन नमबर सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ पर परस्न है हुआटी दर नेम आफ सौक अबजर्वर कनेक्टेड बिट्विन बोगी एंड कार बड़ी जो इलेचबी का अपर बड़ी होता है जिसे सेल बोलते हैं नीचे जो बोगी होता है दोनों को कनेक्शन करने का काम जो सौक अबजर्वर करता है उसे हम यो डैमबर के नाम से जानते हैं यहाँ पर हमारा ओप्शन नमबर सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा यह इस तरह से यो डैमबर जो हमारा अपर बडी के साथ connected होता है और दो की संख्या में यो डेम पर पर बोगी लगे होते हैं वहीं गर पर कोचेज की गर बात करें तो जीरो फोर की संख्या में पर कोचेज लगे होते हैं Next यहाँ पर प्रसने कोडल लाइफ हो पलेच भी कोचेज यहाँ पर आप्शन नमबर डी सही उत्तर हो जाएगा Next प्रसने हाँ पर है Maximum Permissible Buffer Drop Under Gross Load and Wern Condition यहाँ जो अगर बात करें हैं यहाँ पर जो Maximum Permissible Unmage जो Buffer Drop होता है Gross Load and Wern Conditions में वो कितने mm तक होता है तो वो होता है 75 mm तक यहाँ पर आप्शन नमबर हमारा C सही उत्तर हो जाएगा Next प्रसन यहाँ पर है Trip Maintenance Schedules that is Depo 1 Schedules of LHP Coach is done in यहाँ लेचब कोचों का जो D1 Depo 1 Trip Maintenance Schedules करा जाते हैं वो परतेक ट्रेप के बाद करा जाते हैं यहाँ आप्टर एवरी ट्रेप D1 Maintenance Schedules should be done तेहाँ पर आप्शन नमबर C यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा इसके लाबा अगर बात करें हैं D2 की तो D2 Schedules जो करा जाते हैं वो करा जाते हैं 30 days प्लस माइनस 3 days के अंतराल पर करा जाते हैं इसके लाबा बात करें हैं D3 Maintenance Schedules का तहिया करा जाते हैं 180 days प्लस माइनस 15 days के अंतराल पर करा जाते हैं निश्ट प्रस्ट भी D3 Maintenance Schedules का जिगार्डिंग पूछे के हैं जो 180 days प्लस माइनस 15 days के अंतराल पर करा जाते हैं तो यहाँ पर आप्शन नमबर C सही उत्तर हो जाएगा निश्ट प्रस्ट यहाँ पर है यहाँ पर बात करें कि यहाँ यहाँ पर बात करें कि यहाँ छे लाग किलोमेटर जो भी पहले हो उस बेसिस पर हम सॉप सिटुल वन कंड़क्ट करवाते हैं वहीं एसेस टु की गर बात करें तो यहाँ थ्री यहाँ यहाँ बारा लाग किलोमेटर जो भी पहले हो उस बेसिस पर हम कंड़क्ट करवाते हैं वहीं SS3 की गर बात करें तो या 6 years या 24 lakhs km जो भी पहले हो उस basis पर हम कराते हैं यहाँ पर प्रस्ण में सौप सिडूल 3 के बारे में पुछे गए हैं तो या 6 years या 24 lakhs km जो भी पहले होगा हम उस basis पर इसका सौप सिडूल कनेक्ट करवाएंगे तो यहाँ पर हमारा ओफसर नमबर D इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ट यहाँ पर है साइड बाल्ब आप LHP कोचेज आर मैनुफेक्टर फ्रॉम याँ LHP कोचेज का जो साइड बाल्ब यह बहुम इसके लावा गर बात करें हम इंड बाल्ब की यह दोनों के दोनों जो होता है वो फेर्टिक एस्टेल SS409M का बना होता है यहाँ पर हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा वो ओफसर नमबर C इसका सही उत्तर हो जाएगा इसकी अगर बात करें हम थिकनेस की तहिया एप्रॉक्स 2-3mm के रेंज में इसका थिकनेस होते हैं नियस्ट यहाँ परस ने законwn entrance ने परस ने Convainer of the tender committee in store department इसदर अलिश्टोर डिपार्टमेंट के अंतरगत जो tender committee का convener होता है सही हो जग होता है वो क्यों होता है तो वो होता है store member यहाँ पर option number जो होगा तो reflection number D ईसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ प्रस्ण है buffer stock is known as यहाँ बफर stock को जाना जाता है safety stock के रूप में यहाँ पर हमारा option number B सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ प्रस्ण है beach of the following scrape items are not condemned by the survey committee in the scrape depots यहाँ पर बुला जा रहा है कि beach of the following कौन सा item है जिसे condemn नहीं किया जा सकता scrape depot के अंतरकत survey committee के द्वारा यहाँ पर हम बात करी कि survey committee के द्वारा जो scrape items condemn नहीं किया जा सकता वो होगा यहाँ पर हम coupler body को condemn किया जा सकता है empty drum और जो mild steel seats होता है यह सारे को condemn किया जा सकता है लेकिन baggage को हम नहीं कर सकते हैं यहाँ पर हमारा option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ परस्ण है in beach form materials are not required are returned to the nominated stores depots as per store code यहाँ पर होला जा रहा है कि इन किस कौन से firm में materials का requirement नहीं होता है return करना nominated stores को store codes के अनुसार तहाँ पर हम बात करें store codes के अनुसार अगर return नहीं करनी का requirement होता है तो इसमें हम जो firm यूज करते हैं वो हम S1539 का हम प्रयोग करते हैं यहाँ पर option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा जिसके मदद से हम material का जो nominated stores होते हैं वहाँ पर return करने की requirement नहीं होता है यह हमारा store codes के अंतरगत बताएगा है नेश्ट यहाँ प्रस्ण है As per factory act After how many years should the factory pyramises be painted and refurbished यहाँ बोला जा रहा है कि factory act के अनुसार कितने बर्स के बाद हमें factory को pyramises painted and refurbished करना चाहिए यहाँ बात करें कि paint और जो नमनी करीद करते हैं factory को वो कितने अंतराल पर करना चाहिए तो हम five years के बात करते हैं तेहाँ पर हमारा option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ प्रस्ण यह बात करें तो no woman shall be employed in any factory between 7 p.m. and 6 a.m. however, the states may vary the above limits but no such variation shall authorize the employment of any woman between the hours of dash and dash यहाँ पर बोला जा रहा है किसी भी महिला को factory के अंतरगत employed नहीं किया जा सकता 7 p.m. से लेकर 6 mm के बीच हाला कि जो states जो राज यह है राज वेगर वहाँ पर यह limits को vary करता है जो variation authorized करता है लेकिन इसमें जो variation है वो जो limits है वो vary नहीं करना चाहिए जो limits रखा गया है 10 p.m. से लेकर 5 p.m. के बीच का उसको wired नहीं करना चाहिए इसको भी ध्यान रखना होगा राज यह को भी तेहाँ पर हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा ओ और option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा 10 p.m. to 5 a.m. Next यहाँ प्रस्ण है What is the principle of brake system used on LHB coaches? यानि LHB coaches पर जो brake system use किया जाता है वो उसका क्या सिधानत है तो वो twin pipe with this brake यार brake system पर based होते हैं यहाँ पर हमारा option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा Next यहाँ प्रस्ण है brake accelerator in LHB coaches इस जा यानि जो LHB coaches में brake accelerator होते हैं वो एक emergency brake application device होता है जो की brake pipe से connected होता है और emergency condition में वो कारी में brake लगाने का काम हो करता है यहाँ पर हमारा option number B इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ प्रस्ण है बात करें हम तो green color जो होता है वो हमारा released condition को indicate करता है नेश्ट यहाँ प्रस्ण है P E A S D stands for यानि P E A S D का अर्थ क्या होता है तो यह होता है पैसेंजर इमर्जेंसी अलार्म सिंग्लिंग डिवाइस होता है यहाँ पर option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ प्रस्ण है इसका अगर बात करें हम निव डामेंस का ब्रेक पैड का तहिया 35 mm का निव कंडिशन में इसका तिकनेस होता है नेश्ट यहाँ प्रस्ण है ब्रेक डिस्क आर मेड अप और जो ब्रेक डिस्क बना होता है वो ग्रेक आस्ट आयरन का बना होता है तहां पर option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा अगर बात करें हम ब्रेक डिस्क का तो इसका डाया जो होता है वो 640 mm का होता है और वहीं अगर बात करें इसके थिकनेस की तो इसका थिकनेस 110 mm का होता है जब यह reduce होकर 96 mm तक आ जाता है तो हम इसको सर्विस से कंडम कर देते हैं इसके लाबा अगर बात करें जो ब्रेक डिस्क के उपर जो फिन्स प्रवाइड होता है वह gap के साथ प्रवाइड होता है तो यह gap जो प्रवाइड करवाइड करवाइजाता है वह cooling purpose के लिए प्रवाइड करवाइड करवाइजाता है नेश्ट यहाँ प्रवाइड है How many brake cylinder are provided in A type coaches? यहाँ प्रवाइड होते हैं वह यहाँ पर पूछे गये हैं तो A type coaches की अगर बात करें तो इसमें जो number of brake cylinder होते हैं वह दो की संख्या में होते हैं यहाँ पर option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ट यहाँ पर है How many brake cylinder are provided on year brake freight stock? यहाँ जो year brake freight stock में number of brake cylinder जो होते हैं वह यहाँ पर बात करें हम conventional के वारे में क्योंकि यहाँ पर mention नहीं किया गया है कि जो मारा freight stock है वह conventional basis पर brake cylinder की संख्या पूछे जा रहे हैं या BMS के अस्तर पर यहाँ पर हम बात करें conventional के लिए यह 01 की संख्या में होता है वहीं अगर बात करें हम BMBS के case में तो इसका संख्या पर freight stock हमारा 2 की संख्या में होता है लेकिन जो प्रसंद पूछे गए हैं वो लग रहा है oil trend के हिसाब से ही तो यहाँ पर आप इसका उत्तर 1 ही दे conventional basis के हिसाब से यहाँ आपसर नंबर C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है during drop test of the rake the maximum drop permitted in brake pipe यहाँ पर बोला जा रहा है कि drop test के दोरान जो रेक में maximum drop permitted होता है brake pipe के अंतरगत वो होता है 0.2 kg पर cm2 का आते हैं हाँ पर हमारा सही उत्तर option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ प्रस्ण है in case of brake binding on one brake disc of one wheel set it means यहाँ पर बोला जा रहा है कि in case जो brake binding है वो one brake disc के one wheel set पर होता है तो इसका मतलब क्या है तो इसका मतलब यह हो सकता है कि जो हमारा dump valve है वो defective condition में है यहाँ पर हमारा option number जो होगा option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ परस्ट है how can you know if the NRB defective अनि जो non return valve है अगर यह defective है तो इसका आप पता कैसे लगाएंगे तो इसका पता हम लगा सकते हैं कि जो हमारा FP pressure जो gauge है वो हमें pressure दिखाएगा अगर cable और cable हमारा BP hose pipe connection के case में भी हमारा जो FP pressure gauge है वो अपना pressure सो कर रहा है तो इससे हमें प्राप्त होता है कि NRB हमारा defective condition में है इसके लाबा बात करें कि अगर हम FP pressure को cut out करते हैं तो यह जर्भाईर के अंतरत कोई pressure नहीं होने के इस्तितितिव में भी हमारा NRB defective condition को indicate करता है तो यहाँ पर हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा वो A भाब A and B इसका सही उत्तर हो जाएगा Next यहाँ प्रस्ण है During coupling operation the speed of vehicles should be यहाँ पर coupling के दोरान जो speed जो vehicles का जो operate किया जाता है वो 2 से 3 kmps पर operate किया जाना चाहिए तो यहाँ पर option नमबर B इसका सही उत्तर हो जाएगा Next यहाँ प्रस्ण है Gaging of CBC is done with यहाँ जो CBC का gaging किया जाता है वो नकल के closed condition होने पर किया जाता है तो यहाँ पर option नमबर A इसका सही उत्तर हो जाएगा Next यहाँ प्रस्ण है Maximum thickness of seam required for increase of buffer height अनि buffer height को increase करने के लिए जो maximum thickness वाले seam का requirement होता है कितने thickness का requirement होता है तो इसमें हम 5 mm के thickness वाले seam का परियोग करते हैं जिसके माध्यम से हम buffer height को यह eligible height तक हम maintain करने का काम करते हैं तो यहाँ पर हमारा option नमबर B इसका सही उत्तर हो जाएगा next यहाँ परस्ण है in case of retention tank discharge cycle अनि जो retention tank का discharge cycle होता है वो कितने kmph की जो train speed होता है उसके वाद हो operate होता है तो इसमें जब train speed should be above 30 kmph तब जाकर यह operate होता है तेहाँ पर option नमबर C इसका सही उत्तर हो जाएगा next यहाँ परस्ण है in case of grease oging can be seen from यहाँ जो grease oging देखा जा सकता है वो जो bearing का front ceiling ring होता है वहाँ से grease oging का समस्यागाब देखा जा सकता है तेहाँ पर option नमबर A इसका सही उत्तर हो जाएगा next परस्ण हाँ पर है selling on a wheel set the region में भी यहाँ अगर बात करें will set पर सेलिंग के mark दिखाई दे रहे है तो इसका कारण क्या हो सकता है तो इसका कारण की बात करें हम तो इसका कारण हो सकता है कि जो WSP सिस्टेम है वो प्रूपा रूप से work ना कर रहा है साथ साथ यह भी हो सकता है कि हमारा ब्रेक के लिए पर जाम हो गया हो इसके लाबा हो सकता है कि जो एक या दोनों स्लेंडर जो है ब्रेक स्लेंडर वो हमारा डिफेक्टी कंडिशन में है यानि all of the above कंडिशन फुल्फिल for that रिजन यहाँ पर आप्सन नमबर डि इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ परस्न है इफ दा प्रामरी स्प्रिंग ओफ एन एक्सल बॉक्स इज बिक इट केन बी आडेंटिफाइड वाई यहां बोला जा रहा है कि अगर primary spring जो एकसल बॉक्स का जो primary spring है वो बिक है कमजोर है तो इसको कैसे identify किया जा सकता है तो इसको हम identify करने के लिए बात करें तो जो हमारा primary dampers का जो deflection है वो हम major करके हम इसको big condition को major कर identify कर सकते हैं तो यहाँ पर हमारा option number जो होगा, option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा. Next यहाँ पर आशने, if only one will set is required to change the correct action will be. यहाँ पर बोला जा रहा है कि केवल और केवल, one will set को change करने की एगा requirement होगा, तो यहाँ पर सबसे सही action क्या होगा? तो सही action जब हमें requirement होगा, one will set को change करने का, तो यहाँ पर हम सबसे पहले dismantle कर देंगे, will connection को lift करेंगे, coach को भी trolley के साथ ही हम lift कर देंगे, ताकि हमारा one will set को remove करके, other को put in करेंगे, तो यहाँ पर हमारा option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा. नेश्ट यहाँ परस्ण है, dash gas is used in MIG welding, यानि जो metal inert gas welding होता है, उसमें किस परकार का gas का प्रियूग किया जाता है, तो इसमें carbon dioxide यानि CO2 इसका सही उत्तर हो जाएगा. नेश्ट परस्ण यहाँ पर है, EOT crane has test motion, तो यहाँ अगर बात करें EOT की बारे में, तो EOT एक electric overheaded traveling crane होता है, जो कि आप works of IOH या ROH या production units में इसके works को आप देखते होंगे, तो यहाँ पर बात करें, तो यहाँ किसी भी जो wagon या कोचेज या trolley को lift करके one palace से other palace तप movement कराने का काम, EOT crane के माधियम से हम SOPS या ROH या IOH के मंतरगात हम करते हैं, तो यहाँ पर हम बात करें कि इसमें जो हम tabling करते हैं, तो कितने movement इसमें maximum हमारा होता है, तो EOT crane जो होता है, इसमें mainly three motions होते हैं, तेहाँ पर हमारा option number 20 का सही उत्तर हो जाएगा, इसमें हमारा एक होता है कि जो हमारा motor लगे होते हैं, उसके center में, जिसे हम hosting travel बोलते हैं, जिसमें कोई भी object को हम सबसे पहले chain कूप नीचे लाते हैं, फिर हम अब करने का काम हम करते हैं, hosting crane के माध्यम से, तेहाँ पर यह हमारा hosting travel moment होता है, फिर जैसे हमारा इस तरह से center लगा होता है, जब यहां से moment हमारा other फिर ऐसे moment होता है, इसको हम cross travel के नाम से जानते हैं, फिर इसके लाबा जो third moment होता है हमारा, वो हमारा जब यह crane cross travel बारे जो long travel करते हैं, तो इससे हम long travel moment के नाम से जानते हैं, यानि EOT crane के पास तीन motions होते है यानि hosting travel, cross travel and long travel Next यहाँ प्रस्ट है Meaning of PCO in workshop is यानि workshop के अंतरगत जो PCO होता है उसका क्या मतलब होता है तो PCO एक production control organizations होता है जो की workshop के अंतरगत जो CWM होते हैं चीप workshop manager उसको assist करने के काम जो production engineer करते हैं जो are responsible होते हैं planning and functioning of TCU यानि production control organizations का जो assist करते हैं workshop managers को तो यहाँ पर हमारा option number जो होगा और option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा Next यहाँ प्रस्ट है MNP यानि machinery even plans program prepare in the month of death every year यहाँ पर ते एक बर्स जो machinery even plans program को prepare किया जाता है कौन से मन्त के अंतरगत किया जाता है तो यह अपरील मन्त के अंतरगत किया जाता है यहाँ पर option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा Next प्रस्ट है आप बात करें तो DB is overhauled in यहाँ पर option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा Next यहाँ प्रस्ट है जो लिमिट स्विच का क्या कार्ज है तो लिमिट स्विच का कार्ज होता है कि जो क्रें को स्टॉप करने का आप स्टॉप क्रें आपसर नंबर C इसका सही उत्तर हो जाएगा Next यहाँ प्रस्ट ने AAC इस फोर डैस आइटम यहाँ पर आपसर नंबर C इसका सही उत्तर हो जाएगा Next यहाँ प्रस्ट है यहाँ प्रस्ट ने AAC इस फिटेर इन BLC वैगन यहाँ बीलसी वैगन में किस प्रकार के बीरिंग फिट होता है तो यहाँ हो जाएगा CTRB यहाँ पर आपसर नंबर A इसका सही उत्तर हो जाएगा BLC वैगन जो होता है जिसमें हमारा एक इवनिट में 5 कार लगे होते हैं 5 कार में अगर बात करें तो दोनों इंट पर हमारा A कार लगा होता है बीच में हमारा 3 B कार लगे होते हैं बी कार जो होते हैं वो S DV यानि Slack Lash Draw Bar के साथ connected होते हैं जिसका rail level से height की अगर बात करें तो 845 mm होता है वहीं ये कार जो होता है वो CBC के साथ attached होता है 1 इंड पर जिसकी अगर बात करें rail level से height तो वो 1105 यानि 1105 mm इसकी height rail level से होती है इसके लाब हम बात करें तो BLC wagon जो A car और B car होता है इसका axle load जो होता है वो 20.32 ton इसका axle load होता है इसमें परते कार पर 8 की संख्या में ATL लगा जाते हैं कंटेनर को lock और unlock करने के लिए नेश्ट यहां परस्ण है rail crane can be work यहां परस्ण है rail crane को कार्ज किया जा सकता है तो इसमें बात करें हम तो only one track track पर काम या करता है जो rail crane होता है और केवल और केवल track पर काम करता है तो यहां पर option number जो होगा और option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहां परस्ण है machine is used to manufacturing gear teeth और जो machine का परयोग किया जाता है गियर तीद को बनाने के लिए वो कौन सा machine का यूज किया जाता है तो यहां यूज जो किया जाता है वो miling machine का यूज किया जाता है यहां पर option number milling machine यानि option number B इसका सही उत्तर हो जाएगा जिसका परयोग हम gear teeth को manufacture करने के लिए यूज करते हैं नेश्ट यहां प्रस्ण है final fit of wagon is given y यानि wagon का final fit जो दिया जाता है वो ntxr का द्वारा दिया जाता है तो यहां पर option number C इसका सही उत्तर होगा नेश्ट प्रस्ण यहां पर है in palace of empty load box what device is used in BLC wagon यानि BLC wagon में empty load device के अस्थान पर किस परकार के device का प्रयोग किया जाता है तो इसमें जो सही उत्तर होगा वो LST यानि load sensing device इसका सही उत्तर होगा यब इसमें लगे bluster के पास जो plank लगे होते हैं या empty और empty के दोरान 2.2 kg का pressure और loaded के अगर sense करता है तो उस दोरान brake cylinder को 3.8 kg का pressure या भेजता है ब्रिक्स लेंडर को next प्रस नहां पर है what is the material specification of BLC wagon trolley यानि जो BLC wagon trolley का material specification होता है वो होता है cast distill यहां पर जो सही उत्तर होगा वो option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा next यहां प्रस ने the standard height of platform for BLC wagon from rail level is यानि BLC wagon के लिए जो platform का standard height होता है वो rail level से वो कितना होता है तो 1009 mm इसका platform का standard height होता है BLC wagon के लिए यहां पर option number C इसका सही उत्तर होगा next यहां प्रस ने पुछे गया है excel load capacity of BLC wagon BLC wagon में हमारा जो A car और B car युज़ के जाते हैं जिसका excel load capacity जो होता है वो 20.3.2 ton होता है यहां प्रफसर नंबर B इसका सही उत्तर होगा next प्रस निहापर है टेर बेट of A car of BLC wagon यहां प्रफसर नंबर के A car का टेर बेट जो होता है यहां प्रफसर नंबर B इसका सही उत्तर होगा वहीं next प्रस निहापर है उसके लिए टेर बेट पुछा गया है तो वह 18.10 ton होता है तो यहां प्रफसर नंबर A इसका सही उत्तर हो जाएगा next प्रस निहापर है how many automatic twist lock used in BLC wagon BLC बेगन में कितनी संख्या में automatic twist lock लगे होते हैं तो इसका संख्या हो जाएगा maintenance का काम हम G100 RDSO technical pamphlet के अंतरगत करते हैं next प्रस निहापर है रेक केरिंग कैपसिटी और BLC wagon यहां हमारा 45 wagons होते हैं जिसे हम 9 units में count करते हैं what units हमारा 5 cars के equal होता है यहाँ पर option number B इसका सही उत्तर होगा next प्रस यहाँ पर पूछे गए हैं this type of side bear arrangement used in BLC trolley यानि BLC trolley के अंतरगत किस परकार के side bear arrangement का यूज किया जाता है वो यहाँ पर पूछे गए हैं तो side bearer अगर बात करें BLC trolley के अंतरगत तो यह यूज किया जाता है spring loaded और pure यानि polyurethin type जो side bearer यूज किया जाते हैं यहाँ पर हमारा जो सही उत्तर होगा वो option number C इसका सही उत्तर होगा next person यहाँ पर कुछे गए है which type of trolley used in BLC wagon BLC wagon में किस परकार का trolley used किया जाता है तो यह cast steel boogie type LCC F20C का परियोग BLC wagon में as a trolley परियोग किया जाता है तहाँ पर option number B इसका सही उत्तर होगा next person की यहाँ पर बात करें अगर तो what is the loading capacity of container in BLC wagon यानि BLC wagon में जो container का loading capacity होता है वो कितने होता है तो यह होता है 20 का 2 हम यूज करते हैं या 40 का हम 1 यूज करते हैं तहाँ पर हमारा option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा यानि 20 का इस तरह से हमारा 2 यूज कर सकते हैं या एक बड़ा container high height का हम 1 यूज कर सकते हैं loading के तोर पर container का BLC wagon में next person यहाँ पर है why platform height of BLC wagon is kept lower than the other wagon यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो BLC wagon के लिए जो platform का standard जो height होता है कि या 9 mm वो other wagon के मकाबले क्यों कम रखा जाता है तो इसका अगर बात करें हम तो इसको मिलनी रखा जाता है ताकि जो हमारा container के लिए जो 9 feet 6 inch का जो height होता है accommodate करने के लिए हम इसको lower रखने का कम करते हैं पर हमारा बात करें तो option number हमारा C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ण यहाँ पर है एन्मजी यानि new modified goods coaches are fit to run at maximum speed यानि जो एन्मजी coaches है वो कितने speed पर maximum run करने के लिए fit होते हैं तो इसका जो सही उत्तर होगा वो 75 kmph पर या run कर सकता है यानि option number हमारा C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ प्रस्ण है रिवाइट maximum payload of एन्मजी coaches is एन्मजी coaches का जो रिवाइट maximum payload capacity है वो कितने टन का है तया हो जाएगा 9.2 टन का यानि option number की गर बात करें तो option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ण यहाँ पर है नेश्ट प्रस्ण यहाँ पर है total life of एन्मजी is recommended as 10 years from the built year और 10 years from the convergence which is earlier यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो इन्मजी coaches का total life recommend किया जाता है वो अब built होने के कितने बर्स तक और जो conversion किया जाता हूँ उसके कितने बर्स तक हम यूज़एक ले सकते हैं तो build होने के बाद 30 years तक और convergence की बात करें तो convergence के बाद हमारा 10 years तक हम यूज में ले सकते हैं तेहां पर हमारा option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस निहाँ पर है पर्मिसिबल वैरियेशन इन विल ट्रे डामेटर्स फोर फोर विलेट बोगी ऑन ता सेम एकसल ऑन ब्रॉट गेज इज वाल टर्निंग दा विल जब इच लेट मसीन के उपर चक्को को टर्निंग किया जाता है तो जो विल ट्रे डामेटर्स में जो पर्मिसिबल वैरियेशन होता है फोर विलेट रोली के अंतरगत तो उसमें सेम एकसल पर हमारा कितने एमेम तक वैरियेशन अलाव रहता है तो या 0.5 एमेम तक हम वैरियेशन अलाव करते हैं नहां पर हमारा option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहां पर है permissible variation in wheel trade diameters on the same wagon of broad gauge while changing the wheel चक्को कोड लेधिंग पर turning करते समय जो wheel trade diameters में वरियाशन लाओ होता है wagon के अंतरगत तो wagon के अंतरगत अगर बात करें हम तो same pixel पर हमारा 0.5 mm same bogey पर बात करें हम तो 13 mm और same wagon पर बात करें तो 25 mm तक हम वरियाशन इलाओ रहता है प्रस प्रस के अंतरगत हमारा same wagon पर पुछे गए थे तो 25 mm option number भी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहीं है आप बात करें तो gross load of the box and wagon याणि box and wagon का जो gross load होता है वो होता है टेर बेट प्लस पेलोड का summation होता है याणि जो box and wagon का जो हमारा टेर बेट होता है और पेलोड को जब आप एड़ करेंगे तो हमारा gross load निकल कराता है तो हम बात करें box and wagon का टेर बेट की या 20.47 ton होता है और वहीं हम बात करें पेलोड का box and wagon का तो वो 58.81 ton होता है जब दोनों को आप एड़ करेंगे तो या इसका gross load निकल कर आएगा जो की 18.28 ton होता है तो यहाँ पर जो सही उत्तर निकल कर आएगा वो option number भी इसका सही उत्तर होगा नेश्ट प्रस्ण यहाँ पर है newly built boxer wagon first POH periodicity is यहाँ ने बने boxer wagon का पहला periodic overhauling का जो आप दिखता होता है वो छे बर्स के अंतराल पर कराय जाता है तो यहाँ पर option number जो होगा option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा वो ही नेश्ट प्रस्ण की बात करें तो इसमें BLC container wagon के लिए पहला periodic overhauling का जो आप दिखता होता है वो आप पुछे गया है तो इसका भी छे बर्स के अंतराल पर पहला POH किया जाता है यहाँ पर भी option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहाँ पर प्रस्ण पूछे गया है कि जो boxer wagon wagon के साथ फिट होते हैं उसका inspection और maintenance रिलेटर जो instruction दिए गया है और कौन से pamplets में दिए गया है तो यहाँ जी 70 के अंतरगत दिए गया है क्योंकि यहाँ पर boxer wagon wagon के regarding पूछे गया थे यहाँ पर option number B इसका सही उत्तर होगा इसके अब बात करें तो G97 के अंतरगत जो freight stock का air brake testing जो किया जाता है उसके regarding technical pamplets G97 दिया गया है वहीं G90 गर बात करें तो यहाँ BTPN wagon के inspection और maintenance से regarding technical pamplets बताए गया है नेश्ट प्रस्ट में आप बात करें तो एज पर new wagon numbering scheme first two digits will indicates यहाँ नए बैगन नंबर जो है वह total जो होता है वह 11 digits का होता है जिसमें अगर बात करें तो पहले और दूसरे अंग जो होता है वह इसके type of wagon यानि wagon हमारा boxing है BCN है BTPN है या bobbyn है किस type का wagon है वह type of wagon को यह identify करता है first two digits जो 11 उंकों का जो हमारा total numbers digits होते हैं उसमें पहला दूसरा हमारा type of wagon को indicate करता है तो यहाँ पर हमारा option number जो होगा option number भी इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके लाब हमारा बात करें तो third or fourth digits जो होता है वह हमारा owning railway यान NCR का है WR का है या WCR का है किस railway का बना हुआ है वह हमारा third or fourth digits के जो digits होते हैं वह इंडिकेट करते हैं वह पाँचमी या छट्टे अस्थान के digits की गर बात करें हम तो यह आप manufacture year को indicate करता है वह 6 से लेकर 10 तक जो होता है वह बैगन के serial number को indicate करता है वह 11 जो last digits होते हैं वह इसके check digits को identify करता है जिसके माधियम से जो 11 उंको का wagon formations होता है उसको correctness को जाज किया जा सके next यहाँ प्रस्ण है the high capacity of draft gears are यहाँ उच्छ छमता वाले जो draft gears युज मिलाया जाता है वो यहाँ पर पुछा गया कि जो option दिये गया है वो इसमें से कौन सा होगा तो यहाँ पर बात करें तो RF-361 और MK-50 जो दो type की जो हमारे draft gears होते हैं वो high capacity के होते हैं यहाँ पर हमारा option number जो होगा और option number भी इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर RF-360 की गयर बात करें 361 की इसका capacity होता है 5725 kg meter इसका capacity होता है मैं MK-50 की गयर बात करें हम तो इसका जो capacity होता है वो 5385 kg meter इसका capacity होता है नेश्ट प्रस निहाँ पर है what type of center buffer coupler is in Indian railway यहाँ जो भारती railway में किस प्रकार के center buffer coupler का प्रियूग किया जाता है तो इसमें AAR type इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C next यहाँ प्रस्ण है clevis and clevis pin are the part of जो clevis और clevis pin होता है वो किस का parts होता है तो जो हमारा बात के रिए अगर जो इंजिन में आप देखने को मिलता होगा कि जो इंजन में जो हमारा कपलर प्रियोग किये जाते हैं उसमें हमारा क्लेबिस लगा होता है तो वो हमारा जो होता है वो हमारा टांजिसन कपलर के पार्ट होते हैं तेहां पर हमारा आफसर नंबर सी इसका सही उत्तर होगा नेश्ट प्रस निहाँ पर है दा एक्सल लोड आप बॉक्सेन, बीस्टी एन, बी आरेन, बॉबर, बिटी पी एन, ये सारे एक्सल लोड जो होता है वो 20.32 टन होता है यहाँ पर आप्सन नमबर भी इसका सही उत्तर होगा नेश्ट प्रस निहाँ पर है तब विल गेज शुट बी मेजर्ड आउन और जो विल गेज मेजर किया जाता है वो आप लोड कंडिशन में मेजर किया जाता है यहाँ पर आप्सन नमबर ए इसका सही उत्तर होगा नेश्ट प्रस निहाँ पर है डट कलेक्टर आफ बेगन सुट बी क्लिनेट बिदिन जो डट कलेक्टर होता है मालगारियों का उसको साफ किया जाना चाहिए at the time of ROH जब भी ROH के लिए बेगन जाए तो उसके उड़र्ट किलेक्टर को साफ किया जाना चाहिए यहाँ पर option number यह इसका सही उत्तर होगा next प्रस नहाँ पर है बेगन डू what do you mean of SWTR हैनि SWTR से क्या समझते हैं क्या आर्थ होता है SWTR जो होता है सिंगल बेगन टेस्ट होता है यहाँ यहाँ option number जो होगा option number भी इसका सही उत्तर हो जाएगा जिसका प्रेव हम ROH या ओक्सॉप में जहाँ पर हमारा बेगन को सिंगल बाई सिंगल टेस्टिंग का रिक्वार्मेंट होता है manufacturing या उसको correctness होने के बाद तो वहाँ पर हम SWTR के माध्यम से बेगन का हम टेस्टिंग करते हैं तेहाँ पर हमारा option number भी इसका सही उत्तर होगा नेश्ट प्रस्टन की अगर बात करें हाँ पर तो which type of steel are used in side frame column friction plates of cashnub होगी यानि किस प्रकार के steel का प्रियोग cashnub होगी के जो side frame quorum friction plates होते हैं उसमें हम करते हैं तीस में सही उत्तर जो होगा और सिल्को मैंगनीज स्ट्रील इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C next प्रस्टन यहाँ पर है the payment of compensation to railway employees by the railway administration for injury by the accident is governed by यहाँ पर बोला जा रहा है जो compensation का जो payment किया जाता है railway employees को railway administration के दोरा जब करमचारी accident के दोरा injured हो जाए तो वो govern किया जाता है वो दिया जाता है जो हमारा Employee Composition Act 1923 है जिसे हम पहले worksman compensation act के नाम से जानते थे उसके दोरा किसी भी करमचारी को accident के दोरा जो injury बगरा आ जाते है तो उस दोरा जो compensation और पेमेंट दिया जाता है railway परसासन के दोरा करमचारी को यह दिया जाता है Employee Composition Act 1923 के दोरा दिया जाता है यहां पर option number जो होगा option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा नेस्ट प्रस्न यहां पर बात करे हम यहां पर बोला जा रहा है कि किसी भी परकार का क्लियम पेमेंट का कंपसेशन किया जाना चाहिए यह जो कंपसेशनर होता है वा dispose matter करना चाहिए जो की हमारा कंपसेशन के related हो वह जो time period दिया जाता है जब करमचारी के दोरा कोई भी complaint बेगर जो दिया जाता है date reference का यह intimate किया जाता है decision का तो यह time period जो रखा जाता है payment करने का claim करने का तो वो रखा जाता है 3 month के अंदर-अंदर हो जाना चाहिए within the period of 3 months यहाँ पर option number जो होगा option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा next प्रस्निहापर है where an employee has been removed, dismissed, retrenched, resigned from the service or unemployed due to the closure of the establishment, the wages payable to him shall be paid without the days working days यहाँ पर बोला जा रहा है कि कोई भी करमचारी को जब सेबा से हटाए जा सके या सेबा से बरकास्त किया जाता है या छटनी किया जाता है या उसे इस्तिफा दे दिया जाता है service से या जो संस्ता हो established उसके बंद हो जाने कारेन या जो उनको dismissed या इमोबल किया जाता है तो इस दोरान जो wages payable किया जाना चाहिए करमचारी को वह कितने working days का किया जाना चाहिए तो two days working का किया जाना चाहिए यहाँ पर option number जो होगा वो option number बीज का सही उत्तर हो जाएगा next question जो पूछे गए है which of the following statement is or are incorrect according to the code on basis 2019 2019 code on basis के code के अधार पर जो निमलिखित में जो statement दिये गए है वो कौन सा गलत है वो यहाँ पर rectify करना है यहाँ पहले statement की कर बात करे the code ensures timely payment of wages to employed covered by the code जो कोड के दौ़ारा जो covered किये गए है employees को timely payment के लिए वो इसको मिलेगा वो सही statement है second की कर बात करे हम the code ensures payment of wages without any arbitrary deduction to employees covered by the code कोड यह भी बताता है कि जो क्रमचारी का बेज़ेज है वो किसी भी बिना किसी arbitrary deduction का provide किया जाए यह भी यह insure करता है साथी साथ the central government is responsible for enforcement of the courts in Indian railway, mines, oil fields, major ports, air transport, services, telecommunications, banking and insurance company यह सारे में जो enforcement जो होता है वो इसके लिए center government responsible होगा यह भी हमारा wages 2019 insure करता है इसके लाब हम बात करें अगर तो हमारा जो last जो हमारा fourth statement बिद दा रिटेन ऑथराइजेशन से इंपलाइड कोई भी रिटेन ऑथराइजेशन नहीं दिया जाता है कि जो wages may be paid either by the creating the wages in the waking account और electric mode किस परकार से उसका wages दिया जाएगा यह return authorization employed को नहीं दिया जाता है तो यह insure नहीं किया जाता है तो हमारा option number जो होगा option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा नेशनी हम पर प्रस्ण पुछे गए है the total amount of fine which may be imposed in any one wage period on any employed cell not exceed an amount equal to death of the wages payable to him in respect of that wages period नहीं जो total amount जो fine के तोर पर impose किया जाता है किसी करमचारी के ऊपर तो वो कितना से ज़्यादा exceed नहीं करना चाहिए amount wages का जो करमचारी को payable होता है wages period के दोरान तेहाँ पर जो करमचारी को period के दोरान जो payable होता है उसका 3% से ज़्यादा fine के तोर पर exceed नहीं होनी चाहिए तेहाँ पर जो सही उत्तर होगा और जो और साही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहीं आप बात करें तो according to the code on wages 2019 which of the following shall not be dimmed to be deduction from the wages of an employees और आप बोला जा रहा है कि जो coded जो wages 2019 के अनुसार किस परकार का डिड़क्षन इंप्लवाईज के बेजेस से dimmed नहीं करनी चाहिए नहीं तो इसने अगर बात करें पहला किसी परकार के बिड़ोल्डिंग और इंक्रिमेंट और परमोसंस का बिड़ोल्डिंग के लोसेज नहीं करना चाहिए एकरमचारी का तो यह हमारा सही हो जाएगा साथ ही साथ इसके लाव हम बात करें तो किसी परकार का basis जो रिड़क्शन टूर लोवर पोश्ट और टाइम स्केल और किसी परकार का लोवर पोश्ट पर नहीं उसको रिडॉस करना चाहिए लॉसेज करना चाहिए या इंस्वर करता है हमारा कोड़ अन बेज 2019 तो यहाँ पर हमारा जो सही उत्तर होगा वो अप्शन नमबर सी वान एंड ठर्ड इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है वाट आर दा जेनरल ड्यूटीज और एन अकुपायर है अकुपायर का एक समान ड्यूटी क्या है तो अकुपायर की अगर बात करें समान ड्यूटी का तो पहला ड्यूटी इसका होता है कि जो मेंटनेस और प्लांट्स एंड सिस्टम और वर्क इन फैक्टरी आर सेप विदावट एन रिस्क टू हेल्थ और जो प्लांट्स होता है उसके मेंटनेस सिस्टम की वर्क प्रोपर तरीके से होरा आओ फैक्टरी के सेप एंडिशन में हो और बीना किसी हेल्थ रिस्क के हो या इंस्यूर करना अकुपायर का काम होता है जेनल ड्यूटी होता है इसके लाब हम बात करें अगर तो यह भी sweetie ensure करता है कि जो हमारा safety and absence of risk to health in use, handling, storage and transports of particles and the substances के परकार के आइटिकल और सावस्टांसेस के ट्रांस्पोर्ट्स, स्टोरेज और हैंडलिंग में हमारा किसी भी परकार के जो हमारा डिस्क है हेल्थ के रिगार्डिंग उसको सेप्टी इन्सूर करना हमारा अकूपायर का जेनरल डूटी होता है तो यहाँ पर हमारे जो सही उत्तर होगा ओप्सन नमबर C 1st and 2 इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ट नहाँ पर है Industrial Disputes Act वो आज 1st amended in the year आनि जो हमारा Industrial Disputes Act होता है वो पहली बार कब संसोधत किया गया था तो सबसे पहले हम जान ले कि जो Industrial Disputes Act है इसको सबसे पहले जो Operation में जो Effective में आया था वो हमारा 1947 के उत्तर हमारा Effective में सबसे पहली बार आया था जिसको emend करके हमारा पहली बार जो amendment किया गया था वो हमारा 1949 के अंत्तर किये गए थे कि हाँ पर जो सही उत्तर होगा ओप्सन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है HOER हैनि hours of employment and period of rest rules came into effects by government of India after recommendation made by the tribunal और tribunal के recommendations के बाद जो HOER effect में आया था वो कब आया था तो यह आया था एक अगस्त 1974 में आया था यहाँ पर option number भी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है running stop as per HOER means the stop who are defined to be in यहाँ पर बोला जा रहा है कि HOER के नुसार running stop का मतलब क्या होता है जो defined किया गया है rule number 1507 of Indian railway code 111990 नहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है railway servant governed under HOER classified as यानि जो railway servant जो है वो under HOER के अंतरगत governed किये जाते हैं इसको मिली चार केटगोरी में डिवाइड किये गये हैं पहला जो आता है वो हमारा continuous आता है second हमारा होता है intensive, third हमारा होता है essentially intermittent और fourth हमारा होता है intensive excluded तो यहाँ पर हमारा जो होगा O option number D all of the A वे विसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है excluded describes the अनि जो excluded जो describe करता है वो क्या करता है तो यहाँ पर हम बात करें excluded का तो वो जो identify करता है कि staff के पास कोई भी limitations नहीं हो वर्क का तो वो ऐसे type के क्रमचारी को excluded के अंतरगत रखा जाता है जैसे कोई क्रमचारी employed in confidential capacity में हो तो इसको हम excluded के अंतरगत describes करते हैं यहाँ पर हमारा option number जो होगा वो हमारा option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके अलाबा हमारा certain staff जो हमारा health और medicine से related है उसको भी excluded के अंतरगत रखा जाता है इसके अलाबा जो railway schools के जो staffs होते हैं या जो supervisory staffs होते हैं वो सारे का सारे excluded category के अंतरगत रखे जाते हैं नेश्ड जो प्रस्ण है betting room bearers comes under which HOER clarification जो room bearers जो होते हैं बैटिंग room bearers या जो बंगलो पीओंस होते हैं गेट मैंस होते हैं या कियर टेकर होते हैं यह सारे सारे essential intermittents category के अंतरगत आते हैं यहां पर जो सही उत्तर होगा O option number भी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ड यहां प्रस्ण है यहां पर बुला जारा है कि जो intensive category के जो करमचारी होते हैं उनको कितने घंटों से ज़्यादा बिक में जिसमें periodical और जो हमारा complimentary जो टाइम्स होते हैं वो कितने घंटों से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए तो इसमें हमारा जो होगा वो 45 hours पर बिक से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए यहाँ पर option number जो होगा वो option number यह इसका सही उत्तर हो जाएगा यह intensive category के लिए बताया जा रहा है नेश्ट यहाँ प्रस्ण है रोश्टेर आबर्स और बंगलो पियोंस क्लारिफाइड एज डैस बिल भी डैस आबर्स अब इक बित एफेक्ट्स फ्रॉम 108 1974 एज फोलोग जब भी हमारा एक अगस्ट 274 में जब भी इफेक्ट में आया था हमारा रोश्टेर तो उसमें जो बंगलो पियोंस थे वो हमारा इसेंसियली इंटर्मिटेंट के अंतरा दाता था और इसका जो बिकली जो डूटी रखा जाता था वो 75 आबर्स तक 72 आबर्स तक मैक्सिमम रखा जाता था यहां पर हमारा जो होगा वो ओप्सन नमबर भी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहां पर है इन केस आप डूटी रोस्टर दा सौट आप प्रियेड फूर कंट्निवस प्रियेड फूर कंट्निवस वर्कर बिल भी नहां बोला जा रहा है कि इन किसी भी केस में जो डूटी रोस्टर है sort of का continuous period के लिए जो continuous worker होते हैं उनके लिए कितनो घंटों से ज़्यादा नहीं होने चाहिए तेहाँ आप हम बात करें अगर जो continuous category के करमचारी होते हैं उसके लिए जो sort of का period रखा जाता है वो less than 10 hours का रखा जाता है तेहाँ पर जो सही उत्तर होगा आपसर नमबर भी इसका सही उत्तर हो जाएगा less than 10 hours नेश्ट प्रस नहाँ पर है दे डिवटी रोस्टर दे इसेंसियली इंटर्मिटेंट वरकर यानि इसेंसियली इंटर्मिटेंट वरकर का जो डिवटी रोस्टर होता है वो less than 12 hours का होता है नहाँ पर आफसर नमबर जो होगा वो आफसर नमबर भी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहाँ पर है दो अबर टाइम वरक डन बट दा लिमिट्स आप रोस्टेर आबर्स एन दा इस्टेट्वरी लिमिट्स जो होता है आबर्स का यहाँ पर बोला जा रहा है कि अगर अबर टाइम दिया जाता है अगर जब जो वरकिंग आबर्स एक रमचारी का वो उसके रोस्टेर आबर्स से अधिक हो गया हो लेकिन जो इसके इस्टेट्वरी लिमिट्स होता है आबर्स का उससे कम हो दोनों के बीच के रेंज का होगर तो उस समय जो उसके ओर्णरी जो रेट्स पेका होता है उससे कितने गुना ज़ादा इसको पेक करना होगा एया जिए अभर्ट टाइम वरक के तोर पर यहाँ पर जो सही उत्तर होगा ओप्सर नमबर B 1.5 rate times of the ordinary rates इसका सही उत्तर हो जाएगा ओप्सर नमबर B नेश्ट यहाँ प्रस्ट है अबाट टाइम बियोंड अस्टुट्री लिमिट्स दा परसेंट बिल भी दा मेट 10 times the ordinary rate of pay पिछले प्रस्ट में था कि जो टाइम का लिमिट्स था वो इस्टिंडर आबर जो होता है वर्किंग टाइम का करमचारी का उससे अधिक हो गया हो लेकिन वो इस्टुट्री लिमिट्स जो था उससे कम था लेकिन यहाँ पर बताय जा रहा है कि जब भी करमचारी का अगर जो एक मैक्सिमम स्टुट्री लिमिट्स होता है जैसे अगर बात करेंब इंटेंसिव के लिए तो उसका वर्किंग जो आवर्स होता है वो हमारा होता है 42 आवर्स और जो स्टुट्री लिमिट्स होता है वो 45 आवर्स का होता है अगर 42 से 45 के बीच हो तो इसको 1.5 के रेट से पी किया जाता है अगर 45 आवर से भी अधिक हो जाता है तो इसको 2 टाइम्स नर्मल जो पे होता है उससे ज़्यादा दिया जाता है तेहां पर बोला जा रहा है कि जो इस्ट्यूट्री लिमिट्स होता है उसको भी आप पार कर चुका है तो उस दोरा जो पेमेंट दिया जाएगा एज अबर टाइम के रूप में वो और्डिनरी रेट के 2 टाइम्स दिया जाएगा यानि दो कुना दिये जाएगे तेहां पर ऑप्शन नमबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस नहां पर है पास्ट टू बिड़ो बिड़ो और अब रेलबे एम्प्लाइज आर एम्प्लेमेंटेड बित एफेक्ट्स फ्रॉम यानि जो बिड़ो या बिड़ो और रेलबे एम्प्लाइज को पास दिया जाता है वो कब से प्रभाब में आया था तो यह प्रभाब में आया था 12 मार्च 947 से आया था यहां पर ऑप्शन नमबर जो होगा ऑप्शन नमबर यह इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्द गियर बात करें यहां पर तो नेश्ट प्रस्ट आफिसियल लेंग्वेज यानि राजभाशा से पूचे गये हैं कि राजभाशा आयोग यानि आफिसियल लेंग्वेज कमिसन का गठन यानि formation कब हुआ था यह formation हुआ था 7 जून 1955 को किया गया था जिस समय पहली अध्यक्ष बनाए गए थे बाला साहफ गंगाधर खेर यानि बीजी केर को एज या अध्यक्ष के तौर पहली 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 अध्यक्ष यानि Chief Works of Manager यानि मुख राजवासा करखाना प्रवंदक होते हैं तेहां पर जो सही उत्तर होगा को अफ्सन नमबर भी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहां प्रस्ण है छेतिरिये राजवासा करेवरन समीती की अध्यक्ष कौन होते हैं यानि यहां पर जो नल पूछा जा रहा है कि जो नल अस्तर पर जो राजवासा करेवरन समीती की अध्यक्ष होते हैं वो जनल मेनेजर यानि जीम यानि माहा परवंदक होते हैं य दिविजन लेबल पर जो अध्यक्ष होते हैं वो DRM होते हैं निश्ट प्रस्ट निहां पर है जहां सी करखाने में जो उप डिप्टी चिप ऑफिसियल लेंगवेज जो ऑफिसर है वो कौन है तो यहां पर डिप्टी सीपीओ अनि डिप्टी चिप प्रसनल ऑफिसर इसके पंुख राजवाथ सा अधिकारी होते हैं तहां पर ऑफिसर नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ट में हाँ पर है लाल बहदु सास्ती प्रुसकार किस बिसय पर परदान किया जाता है तो जो अवार्ट दिया जाता है लाल बहदु सास्तिरी वो क्रमच नमबर C इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट यहां प्रस्ण पूछे गए हैं सभिधान सभा में हिंदी को राजवासा बनाने का प्रस्थाप किस ने रखा था सभिधान सभा में हिंदी को राजवासा बनाने का प्रस्थाप जो रखा था वो गोपाद स्वामी अयंगर ने रखा था तेहां पर आप्सान नंबर भी इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके बाद ही 14 सितंबर 1999 को आर्टिकल 343 की वन के अंतरगत हिंदी को as a official language और दिवनागरी लीपी को as a script के तोर पर अपनाया गया था राजवासा के रूप में नेश्ट प्रस नहाँ पर है केंद्रिये हिंदी समीती के अध्यक्ष कौन होता है केंद्रिये हिंदी समीती के अध्यक्ष पधान मंत्री यानि प्रायमिनिस्टर होते हैं यहाँ पर आप्सान नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस निहाँ पर पूछे गए हैं हिंदी में गीत गजल अत्वा काबे संग्रा लिखने में के लिए मैथली सरन गुप्त एबॉट दिया जाता है जिसमें इसका प्रुसकार की रासी कितना होता है तो मैथली सरन गुप्त एवार्ट जो दिया जाता है काबे संगरन के लिए इसमें जो first price जो winner होते हैं उनको 20,000 second winner को दिया जाता है 10,000 रुपे और third winner को दिया जाता है 7,000 रुपे तिन आदमी को इसमें एवार्ट से नोमिनेट किया जाता है तेहाँ पर हमसे प्रस्ट में पर्थम पुछे गए थे तो 20,000 रुपए आपसर नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा नेश्ट प्रस्ट नहाँ पर है हिंदी में सरवधिक कार्ज करने वाले बिभाग, मंडल की साखा करखाने के सामोई पर्थम पुरस्कार की रासी कितने दिया जाते हैं जब भी हिंदी में अगर सरवधिक बेश्ट रूप से कार्ज अपना देते हैं कोई विभाग या मंडल की साखा या करखाने की सामोई पुरत्दान पुरस्कार तो इसके अंतर जो एबॉर्ड दिये जाते हैं वो दिये जाते हैं जिसमें पर्थम पुरस्कार यहाँ पर बोला गया है तो पर्थम पुरस्कार के तोर पर 12,000 रुपे की कलेक्टिव रासी दी जाती है तो यहाँ पर आफसान नमबर जो होगा वो आफसान नमबर भी इसका सही उत्तर होगा नेश्ट यहाँ प्रस्ण है रेल मंत्राले द्वारा देश में पर्थम आपदा परवंधन केंदर की अस्थापना कहां की गई थी यानि यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो रेल्वे डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टूट्स है वो रेल्वे के पर्थम आपदा परवंधन संस्थान है उनका कहां पर इसमें इस्थापना किया गया था तो यहाँ जो हमारा करनाटक के अंतर जो बैंगलूरू आते हैं वहाँ पर हमारा इसका गठन किया गया था यहाँ पर हमारे जो सही उत्तर होगा ओफसर नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा बैंगलूरू जिसका उद्धेश है कि जो हमारा candidate को classroom के साथ practical training जो हमारा दोनों परदान करना होता है जिसमें हमारा simulation के मदद से जो हमारा trainer के नदी में गिरने coachों में आगे लगने जैसे जो simulation process होते है उनके माध्यम से कैसे उसमें अपना योगदान दिया जा सके कैसे उसमें improvement लाई आ सके इस सारे के लिए railway द्वारा railway disaster management institute का अस्थाबना पर्थम बेंगलूरू का नाटका के अंतरगत किया गया था तो यहाँ पर option number जो होगा option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा आपको वीडियो कैसा लगा comment box में बतारा ना भूले साथ इसाथ वीडियो को like एवं चैनल को subscribe करना ना भूले साथ इसाथ अगर आपके पास भी कोई ऐसा paper है जिसका आप solution चाहते हो तो description box में दिये गए वार्शब नंबर पर अपना paper भेश सकते हैं धरनेवाद टारो में पर नंबर नंबर सुएड़ पर आपके वीडियो को कावके वार्शब का का।